नमस्कार दोस्तों, देश भर में लगातार बढ़ते coronavirus केसेस को देखकर लोग वैक्सीन्स के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन एक तरफ हमें खबर में सुनने को मिलता है कि कुछ वैक्सीन से ब्लड क्लॉटिंग के केसेस सामने आए, कुछ बहुत ही जानलेवा और खतरनाक साइड इफेक्ट्स हमें देखने को मिले हैं। और दूसरी तरफ हम ऐसे केसेस देखते हैं जहां पर लोगों ने वैक्सीन ली लेकिन फिर भी उन्हें covid19 हो गया। जाहिर सी बात है, यह सब देखकर आपके मन में सवाल उठेगा कि क्या मुझे वैक्सीन लेनी भी चाहिए। आइए इन्हीं सवालों को आंसर करने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। सीधा साइड इफेक्ट्स की बात करते हैं। ब्लड क्लॉटिंग वाले हानिकारक साइड इफेक्ट्स जो हमने देखे हैं वो हमें एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड वाली वैक्सीन में देखने को मिले हैं। आज के दिन दुनिया में 100 से ज्यादा देश इस वैक्सीन का इस्तेमाल करने लग रहे हैं। India में दो मेन वैक्सीन इस्तेमाल करी जा रही है, covaxin और covishield। covishield यही एस्ट्राजेनेका वाली वैक्सीन है। तो शुरुआत में जब इस वैक्सीन को टेस्ट किया जा रहा था कोई बड़े हानिकारक साइड इफेक्ट सामने नहीं आए, लेकिन जब इसका इस्तेमाल किया जाने लगा तो पहले केसेस इस डेंजरस साइड इफेक्ट के नॉर्वे में देखने को मिले। चार हेल्थ वर्कर्स जिनकी उम्र 50 साल से कम थी, उनके अंदर ब्लड क्लॉटिंग हुई इस वैक्सीन को लेने के बाद और लो प्लेटलेट काउंट्स देखने को मिले। अब ब्लड क्लॉटिंग दोस्तों काफी हानिकारक चीज हो सकती है अगर वो आपके ब्रेन जैसी जगहों पर होए तो आपके ब्लड फ्लो को ब्लॉक कर सकती है, जिससे कि आपकी डेथ हो सकती है। इन चार में से दो हेल्थ वर्कर्स की डेथ हो गई ब्रेन हेमरेज की वजह से, बाकी दो को हॉस्पिटलाइज किया गया और इसके बाद सिमिलर केसेस देखने को मिले डेनमार्क में जहां एक औरत की मौत हो गई, और इटली में जहां एक इंसान की मौत हो गई, और यूके में भी सात ऐसी डेथ्स देखने को मिली। इन सारे केसेस को देखकर कई कंट्रीज ने एक टेम्पररी बैन लगा दिया इस वैक्सीन के इस्तेमाल पर। डेनमार्क पहली कंट्री थी जिसने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन का यूज टेम्पररीली सस्पेंड कर दिया। उसके बाद आइसलैंड और नॉर्वे ने भी ऐसा ही किया। इन कंट्रीज ने कहा कि हम एज अ प्रिकॉशनरी मेजर इस वैक्सीन को अभी इस्तेमाल करना बंद कर रहे हैं जब तक और डेटा सामने नहीं आ जाता कि ये एक्चुअली में इसके साइड इफेक्ट्स कितने हानिकारक हैं और कितना ज्यादा लोगों को इससे रिस्क पहुंचता है। आज के दिन कई मेडिकल ऑर्गेनाइजेशंस ने इस इशू को डिटेल में स्टडी किया और हमारे पास ठोस डेटा अवेलेबल है कि एक्चुअली में इससे कितना रिस्क है। यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी EMA का कहना है कि जो ब्लड क्लॉटिंग का रिस्क है इस वैक्सीन से वो है 1 आउट ऑफ 100,000 केसेस। मतलब अगर इस वैक्सीन को 1 लाख लोग लगाएंगे तो उनमें से एक ऐसा केस निकल सकता है जिसमें ब्लड क्लॉटिंग देखने को मिले। तो ये जो रिस्क है ये वेरी रेयर रिस्क है। ब्रिटिश हेल्थ रेगुलेटर के डेटा के अकॉर्डिंग ये रिस्क और भी ज्यादा कम है। उन्होंने कहा है कि रिस्क एक्चुअली में 1 आउट ऑफ 250,000 केसेस है। अब आपको शायद सुनने में लगेगा कि नहीं, ये फिर भी काफी ज्यादा रिस्क होता है, मतलब 1 लाख में से एक ऐसा केस निकलेगा, लेकिन आप इसे बाकी चीजों से कंपेयर करिए। किसी भी इंसान के लिए ऑन एवरेज एक कार एक्सीडेंट में मरने का रिस्क है अप्रोक्सीमेटली 1 आउट ऑफ 500। किसी का डूब के मरने का रिस्क है 1 आउट ऑफ 1000।
और ये जो वन आउट ऑफ वन लाख का रिस्क है ना, ये उतनी ही प्रोबेबिलिटी होती है दोस्तों जितनी प्रोबेबिलिटी है कि आप किसी के मोबाइल नंबर के आखिरी पांच डिजिट गेस करके तुक्का मार के बता दो। तो ये मैं आपको अंदाजा दिलाना चाह रहा हूं दोस्तों कि जब हम वेरी स्मॉल रिस्क कहते हैं तो एक्चुअली में कितना वेरी स्मॉल है ये। इसीलिए दोस्तों इन सारी मेडिकल ऑर्गेनाइजेशंस ने रेकमेंड किया है कि इस vaccine को इस्तेमाल करते रहना चाहिए, क्योंकि जो coronavirus से मरने का रिस्क है वो कहीं ज्यादा है एज कंपेयर टू vaccine के मरने के रिस्क से। लेकिन इसके बावजूद भी कुछ कंट्रीज ये रिस्क भी नहीं लेना चाहती। Germany, France, Spain, Italy, Portugal, Netherlands, Australia, Canada, इन सारी कंट्रीज ने एस्ट्राजेनेका का vaccine का इस्तेमाल करना अब बंद कर।